bhagalpur के जगदीशपुर थाना क्षेत्र के मोदी नगर में एक दर्दनाक हादसे में एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई। घटना के दौरान पंद्रह मिनट के भीतर पति पत्नी और उनके साढ़ू की मौत हो गई, जिससे पूरे क्षेत्र में शोक की लहर दौड़ गई है। मृतकों में पैंतीस वर्षीय पुनीत यादव, उनकी तैंतीस वर्षीय पत्नी साखो देवी और साढ़ू दीनानाथ यादव शामिल हैं। दरअसल यह हादसा तब हुआ जब शौचालय में पाइप लगाने के दौरान टंकी में लोहे का औजार गिर गया। पुनीत यादव ने टंकी का ढक्कन हटाकर औजार निकालने का प्रयास किया और टंकी के अंदर उतर गए, लेकिन दम घुटने के कारण उनकी मौत हो गई। उन्हें बचाने के प्रयास में उनकी पत्नी साखो देवी भी टंकी में गई और उनका भी दम घुटने से निधन हो गया। इसके बाद पुनीत के साढ़ू दीनानाथ यादव ने भी अंदर जाकर उनकी मदद करने की कोशिश की, लेकिन वे भी दम घुटने के कारण नहीं बच सके। वहीं घटना की सूचना मिलते ही जगदीशपुर पुलिस मौके पर पहुंची और स्थानीय लोगों की मदद से तीनों के शवों को टंकी से बाहर निकाला गया। हादसे के बाद परिवार में कोहराम मच गया है और पूरे इलाके में मातम छा गया है। फिलहाल पुलिस ने शवों को अपने कब्जे में लेकर आगे की जांच शुरू कर दी है।
घटना तो हमको फोन किया कोई लड़का यहाँ से कि लाइन लग गया पहले, तो पहले तो हम लाइन कटवाए, शटडाउन करवाए कि भाई लाइन से घटना हुआ होगा तो पहले लाइन कटवाए। उसके बाद यहाँ घटना स्थल पर आए तो वही पानी टंकी का जो सोख्ता का ढक्कन जो है ना हटाया था, उसी को ठीक करने के क्रम में वो लोग जो अंदर गया, हमको लगता है ऑक्सीजन का कमी होगा अंदर में, इसी के कारण उसका मतलब मृत्यु हो गया। तीन लोग मरे हैं, पहले एक गया, कुछ गिरा था शायद उसमें, छेनी गिरा था, और उसी को निकालने के लिए वो नीचे जो मतलब दूसरे टाइप का करने लगा, बेहोश टाइप का, तो दूसरा गया, फिर तीसरा गया, तीनों उसी में रह गया।
छेनी गिरा था।
चौथा भी जाने वाला था तो उसको फिर रास्ते में पकड़ के खींच लिया आदमी।
मिल्टन।
नहीं, एक पति पत्नी है और दूसरा जो उसका साढ़ू है, गांव में ही है, बगल में साढ़ू है उसका। मरने वाले का नाम है तो पुनील यादव, उसकी पत्नी का नाम क्या है? पुनील यादव, साखो देवी उनकी पत्नी का नाम। और उसका जो पुनील यादव का जो साढ़ू है उसका नाम है दीनानाथ यादव। तीनों सब मजदूरी करता है, तीनों मोदीपुर निवासी हैं, सब गरीब है।
सब मजदूरी है।
सूचना हम डी एस पी साहब को दे दिए हैं, जगदीशपुर जो प्रशिक्षित डी एस पी है अभी वर्तमान में, उनको सूचना दे दी है, आते ही होंगे वो लोग।
भागलपुर अकबरनगर थाना क्षेत्र अंतर्गत अठारह वर्षीय किशोर आलम खान के अपहरण और हत्या मामले में पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए बहत्तर घंटे के भीतर घटना का सफल उद्भेदन कर दिया है। पुलिस की विशेष टीम ने तकनीकी अनुसंधान और साक्ष्य संग्रहण के माध्यम से तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है। City S P doctor K Ramdas ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि मुख्य अभियुक्त शाहिद राजा उर्फ राजू को मुंबई से पकड़ा गया है, जो अपने अन्य सहयोगियों के साथ मिलकर इस घटना को अंजाम दिया था। उन्होंने कहा कि जांच में यह स्पष्ट हुआ कि हत्या का कारण फिरौती नहीं है, बल्कि प्रेम प्रसंग था। मृतक का अभियुक्त की भांजी के साथ संबंध था, जिसे अभियुक्त और उसके परिवार ने स्वीकार नहीं किया और इसी विवाद के चलते हत्या की घटना को अंजाम दिया गया था। जिसके बाद इस मामले की जांच में पुलिस ने तेजी से काम किया, जिसमें मोबाइल कॉल डिटेल रिकॉर्ड और सी सी टी वी फुटेज का गहन विश्लेषण शामिल था। गिरफ्तार किए गए अन्य अपराधियों में सिट्टू चौधरी और सिकंदर यादव शामिल हैं, जिनका आपराधिक इतिहास पहले से ही रहा है।
दिनांक पाँच ग्यारह चौबीस को रात्रि लगभग साढ़े नौ बजे अकबर थाना को सूचना मिली कि ग्राम इंग्लिश चिचारन का रहने वाले आलम खान सोलह वर्ष का कुछ अपराधी कर्मियों को द्वारा अपहरण करके फिरौती मांग कर रहा था। मामला का गंभीरता लेते हुए वरीय पुलिस अधीक्षक bhagalpur के निर्देशानुसार एक विशेष टीम गठन किया गया। इस टीम पे पुलिस उपाधीक्षक विधि व्यवस्था, थानाध्यक्षक बात और सुल्तानगंज थाना प्रभारी और अन्य पुलिस पदाधिकारी और डी यू टीम शामिल था। इसी टीम के द्वारा कहीं जहां पे छापेमारी हो रहा था, सी डी आर और सी सी टी वी को अवलोकन करके जांच चल रहा था। इसी क्रम में आठ ग्यारह चौबीस को दो अपराधी कर्मियों इस मामला में संलिप्त अपराधी कर्मियों को गिरफ्तार किया गया है। इनको निशानदेही के अनुसार शव को डिकम्पोज्ड स्टेट में बरामद हुआ है। इसी मामला में मुख्य अभियुक्त शाहिद राजा उर्फ राजू को मुंबई पुलिस के सहयोग से मुंबई में गिरफ्तार किया गया है। इसी संबंधित अभी अन्य संलिप्त अपराधी कर्मियों को भी छापेमारी जा रही है। गिरफ्तार अभियुक्तों का विवरण: सिट्टू चौधरी, हनुमान मंदिर थाना गोराडी, सिकंदर यादव थाना सुल्तानगंज और मुख्य अभियुक्त शाह, शाहिद राजा उर्फ राजू वो मुंबई से गिरफ्तार किया गया।
इसमें पाँच ग्यारह चौबीस को शाहिद राजा उनका दोस्त है सिट्टू कुमार, उनके द्वारा राजू को बुलाया गया। बुलाए बुलाने के बाद योजना के अनुसार इनको सहयोग के सहयोग से हत्या कर दिया गया।
कितने की फिरौती थी?
पाँच लाख का फिरौती मांग रहा
लेकिन सर फिरौती मांगेगा तो इतनी जल्दी हत्या कर देने का क्या मतलब उसका?
था। इसमें मामला है शाहिद राजा उर्फ राजू को, उनको बांजी है, उनके साथ मृतक आलम को प्रेम प्रसंग जा रहा था। इसी चीज़ में उनको राजू और अन्य उन लोगों को मंजूर नहीं था, इसी चीज़ लेके हत्या कर दिया है। बट फिर भी पुलिस का डाइवर्शन करने के लिए वो फिरौती मांग रहा था। ये एक बार मांग रहा था, उसके बाद उनका फ़ोन स्विच ऑफ हो गया। उसके बाद फिरौती उनके द्वारा नहीं मांग किया गया था। ये केस है वो प्रेम प्रसंग का चीज़ लेके हत्या का केस है। इसमें फिरौती सिर्फ वो डाइवर्शन के लिए राजू के द्वारा कर दिया गया।
तिलकामांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के सिंडिकेट सभागार में राज्यपाल के आगमन की तैयारियों के मद्देनजर एक महत्वपूर्ण बैठक का आयोजन किया गया। इस बैठक में bhagalpur जिला प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ विश्वविद्यालय के सभी प्रमुख पदाधिकारी, विभिन्न समितियों के कन्वेनर और प्रोटोकॉल समिति के सदस्य शामिल हुए। बैठक का उद्देश्य राज्यपाल के आगामी दौरे को सफल और सुचारू रूप से संपन्न करना था। बैठक के दौरान राज्यपाल के स्वागत, सुरक्षा और प्रोटोकॉल से संबंधित व्यवस्थाओं की गहन समीक्षा की गई, जिसमें विश्वविद्यालय परिसर में आवश्यक तैयारियों, सुरक्षा उपायों और अन्य व्यवस्थाओं पर जोर दिया गया। कुलपति डॉक्टर जवाहर लाल ने प्रोटोकॉल समिति सहित सभी समितियों के सदस्यों को उनकी जिम्मेवारियों से अवगत कराया ताकि कार्यक्रम के दौरान किसी भी प्रकार की असुविधा से बचा जा सके। बैठक में अधिकारियों ने सुनिश्चित किया कि राज्यपाल के आगमन से पहले सभी तैयारियां पूरी कर ली जाएं और कार्यक्रम सफलतापूर्वक संपन्न हो। इस बैठक ने जिला प्रशासन और विश्वविद्यालय के बीच समन्वय को और अधिक मजबूत किया है, जिससे राज्यपाल का दौरा न केवल सफल बल्कि यादगार भी बनाया जा सके।
कुलाधिपति के आगमन पर सुरक्षा की क्या तैयारी रहेगी सर?
चौदह तारीख को माननीय गवर्नर साहब का विजिट तिलका मांझी यूनिवर्सिटी में होगा। उसके अनुसार हम लोग सुरक्षित बारे में पुलिस प्रशासन, जिला प्रशासन के अनुसार इस चीज़ लेके हम लोग प्रिपरेशन किया गया।
आज की बैठक बहुत अच्छी रही। जिला प्रशासन के लोग और पुलिस प्रशासन के तो मैक्सिमम लोग यहाँ पर थे और मैंने अपना सारा चीज प्रोग्राम उनको बता दिया है कि चौदह तारीख को तीन जगह प्रोग्राम है, यानी जिसमें सबसे पहले तो वहाँ पर फाउंडेशन स्टोन डाला जाएगा, फिजियोथेरापी एंड योगा का पहला कार्यक्रम, वहाँ से फिर महामहिम इंडोर स्टेडियम का उद्घाटन करेंगे और एक पाँच बजे से वहाँ पर उद्घाटन है। ये मारवाड़ी आवास, मारवाड़ी जो कॉलेज है उसके महिला प्रभाग का उद्घाटन करेंगे। तीन बड़े कार्यक्रम हैं।
सर दर्द, चक्कर आना, गर्दन दर्द, कमर दर्द, लो बैक पेन, स्पॉन्डिलाइटिस, लकवा, पैरालिसिस, गठिया, साइटिका, पोलियो, घुटनों का दर्द, आर्थराइटिस, नसों का सूखना, frozen shoulder, ligament, cartilage, sports injury, spinal cord injury, हाथ पैर सुन्न लगना जैसी अन्य बीमारियों का इलाज करवाए। Doctor Praveen Kumar Jha, physiotherapist, advance neuro diagnostic and physiotherapy centre, Gramin bank के नीचे, हटिया रोड, तिलका मांझी, bhagalpur, बिहार। कॉल करें nine four three one double four double six double zero.
Chhath महापर्व के समापन के बाद बिहारी कामगारों की अपने कार्यस्थलों पर वापसी का सिलसिला शुरू हो गया है, जिससे रेलवे स्टेशनों पर भारी भीड़ देखी जा रही है। bhagalpur रेलवे स्टेशन पर भी यही नज़ारा देखने को मिला, जहां हजारों लोग आनंद विहार जाने वाली विक्रमशिला एक्सप्रेस में चढ़ने के लिए पहुंचे। यात्रियों को सुगम यात्रा प्रदान करने के लिए रेलवे प्रशासन ने व्यापक इंतजाम किए हैं। bhagalpur जंक्शन पर रेलवे पुलिस बल और मालदा डिवीजन के अधिकारी सुरक्षा सुनिश्चित करने में लगे हुए हैं। ए डी आर एम शिव प्रसाद और पी आर ओ खुद मौके पर यात्रियों के बीच उपस्थित हैं। वहीं सुरक्षा व्यवस्था को और मजबूत बनाने के लिए डॉग स्क्वाड की टीम भी तैनात की गई है। जनरल डब्बों में यात्रियों को उचित व्यवस्था से चढ़ाया जा रहा है, जहां पहले से ही टोकन प्रणाली लागू की गई है। इससे यात्रियों को व्यवस्थित तरीके से चढ़ने और बैठने में मदद मिल रही है। यात्रियों ने संतोष व्यक्त करते हुए बताया कि इस बार की व्यवस्था पहले से बेहतर है, जिससे उनकी यात्रा सुगम हो रही है। यात्रियों ने कहा कि वे छठ पर्व मनाने के लिए अपने घर लौटे थे और अब पर्व के बाद वापस दिल्ली जैसे बड़े शहरों में रोजगार के लिए लौट रहे हैं।
देख सकते हैं कि हमारे पीछे जो है विक्रमशिला यहाँ पर खड़ी है और काफी संख्या में यहाँ पर लोग जो है छठ पूजा को लेकर जो आए थे वो अब धीरे धीरे दिल्ली की तरफ जाते हुए और काफी संख्या में भीड़ और यहाँ पर जो है पुलिस बल की तैनाती भी की गई की गई है। मैं आपको कुछ लोगों से बात कराने की कोशिश करूंगा। क्या कहना चाहेंगे भैया, कहाँ से आए थे?
bhagalpur से।
bhagalpur से।
हाँ,
कितना सुबह पहले यहाँ पर आप आए थे?
तीन घंटा पहले।
तीन घंटा पहले।
हाँ।
किसी तरह का दिक्कत नहीं हुआ आपको?
नहीं नहीं, कोई दिक्कत नहीं।
प्रशासन के द्वारा आपको सहयोग मिला कि नहीं?
हाँ, सही, बहुत सही मिला।
बहुत सहयोग मिला। विशाल ने जैसा बताया कि यहाँ पर पुलिस प्रशासन के द्वारा भी यहाँ पर अच्छी खासी व्यवस्था की गई थी। और भी कुछ लोग हैं, मैं उनसे बात करने की कोशिश करूंगा कि कहाँ से आए थे भैया
हम लोग bhagalpur से दिल्ली जा रहे कमाने के लिए।
कमाने के लिए?
हाँ, यहाँ आए थे घूमने के लिए।
यहाँ किस लिए आए थे? घूमने के लिए आए थे, छठ पूजा को लेकर के।
जी जी, कोई टॉर्चर नहीं, सबसे बढ़िया थी ये व्यवस्था कि आराम आराम से सिंगल रास्ते से हम घुसाए, आराम से घुसाए।
आराम से घुसा। ऐसा व्यवस्था आपको पहले भी कभी दिखा था bhagalpur में?
नहीं, पहले तो नहीं दिखा था, पहले ठेला ठेली, मोबाइल चोरी, पर्स चोरी, ये वो सब हुआ है। अब ऐसा अबरी बार ऐसा कभी ऐसा घटना नहीं हुआ।
bhagalpur में बिहार राज्य विधिक सेवा प्राधिकार पटना के निर्देश अनुसार विधिक सेवा दिवस पर विशेष जागरूकता कार्यक्रम और रैली का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य आम जनता को उनके कानूनी अधिकारों और विधिक सेवाओं के प्रति जागरूक करना था। कार्यक्रम में न्यायाधीश, जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के सचिव, व्यवहार न्यायालय के कर्मचारी और वकीलों ने भाग लिया। इस अवसर पर विभिन्न जागरूकता गतिविधियों का आयोजन किया गया, जिसमें लोगों को मुफ्त कानूनी सहायता और न्यायिक प्रक्रियाओं की जानकारी दी गई। रैली के माध्यम से लोगों को यह संदेश दिया गया कि वे किस प्रकार कानूनी सहायता प्राप्त कर सकते हैं और अपने अधिकारों की रक्षा कर सकते हैं। आयोजकों ने बताया कि इस तरह के कार्यक्रम से समाज के कमजोर और वंचित वर्गों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक बनाना संभव है। इस आयोजन से bhagalpur के नागरिकों को न केवल कानूनी जानकारी मिली, बल्कि उन्हें अपनी समस्याओं के समाधान के लिए कानूनी सेवाओं का उपयोग करने की प्रेरणा भी मिली।
आज विधिक देव सेवा दिवस मनाया जा रहा है। डी एल एस ए जिला विधिक सेवा प्राधिकार bhagalpur, जो कि राज्य विधिक सेवा प्राधिकार पटना तथा नालसा नई दिल्ली से गाइडेड होता है और कहा जाता है कि इसकी स्थापना ही हुई है विधिक सेवा प्रदान करने के लिए। इसलिए आइए आज हम विधिक सेवा दिवस मनाते हैं, लोगों को विधिक अपने विधिक अधिकारों के लिए जागरूक करते हैं और उन, उनसे हम ये अपील करते हैं कि वो अपने अधिकारों को जानते हुए विधिक सहायता पाने के लिए डी एल एस ए जरूर आएं।
सुल्तानगंज के अजगैबीनाथ धाम में शनिवार की देर शाम छठ पूजा के विशेष अवसर पर सूर्यदेव भगवान की प्रतिमा का विधिपूर्वक और हर्षोल्लास के साथ विसर्जन किया गया। प्रतिमा को बड़ी दुर्गा स्थान के समीप से ढोल बाजे के साथ भव्य जुलूस में नगर भ्रमण करते हुए गंगा नदी में विसर्जित किया गया। इस अवसर पर नगर में उत्सव का माहौल था, जहां श्रद्धालु नाचते गाते नजर आए। कार्यक्रम के दौरान छठ पूजा समिति के सदस्य और सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए पुलिस बल तैनात था, जहां यह आयोजन शांतिपूर्ण और सुरक्षित तरीके से संपन्न हुआ, जिसमें बड़ी संख्या में लोगों की भागीदारी रही।